सुनसान रास्ता देखा और पगडंडियों में ही मेरे पीछे से एक पत्थर मार दिया और मैं बेहोश होकर जैसे ही गिरी तो मेरे एक छाती पर पैर रखकर खड़ा हो गया और गले पर भी तेजी से पैर रखा और उसके बाद मेरे आंखों पर गले पर पट्टी बांध दी और मैं बेहोश हो गई। लैगी से ही मेरे बदन को, मेरे पैरों को, मेरे हाथों को बांध दिया और उसके बाद मेरे साथ घिनौना कृत्य किया। ऐसा कहना है चित्रकूट नर्स केस की पीड़िता उस नर्स का जो इस समय दर्द से कराह रही है। जी हाँ, यह मामला है उत्तर प्रदेश के चित्रकूट जिले के बरगढ़ थाना क्षेत्र का, जहां पर एक युवती एक अस्पताल, प्राइवेट अस्पताल में काम करती थी और वह सुबह 10 बजे ड्यूटी पर जाती थी और 5 बजे वहां से वापस आती थी। एक दिन ऐसे ही जब सुबह हुई, वह अस्पताल को अपने घर से साइकिल के माध्यम से रवाना होती है तो बीच में ही कुछ लफंगे उसको ताक लेते हैं और ताक में ये रहते हैं कि कैसे घिनौना काम किया जाए और उस वारदात को अंजाम देने के लिए वह उसको सुबह जब वह जाती है तो पगडंडियों के माध्यम से जब जाती है तो उसी रास्ते पर पीछे से एक व्यक्ति प्रहार कर देता है। प्रहार करने के बाद वह युवती जिस प्रकार से बयान में बताती है कि वह जैसे ही पत्थर मारता है और एक तमाचा मार देता है तो वह जमीन पर ही गिर जाती है और वहां पर जो पत्थर होते हैं वहां पर इसके निशान भी मौजूद हैं। उसके साथ कैसा घिनौना कार्य किया जाता है। वह कई मिनट तक उन दरिंदों से लड़ती रहती है। अंततः जब वह नहीं लड़ पाती है तो वह यह बताती है कि उसके जैसे वह गिर गई तो उसकी लैगी से ही उसके पैरों को, उसके हाथों को बांध दिया जाता है और उसके आंखों पर काली पट्टी बांध दी जाती है और मुंह पर भी कपड़ा लगा दिया जाता है और मुंह पर कपड़ा बांधकर उसके साथ ऐसा घिनौना कृत्य किया जाता है जो कि पूरे चित्रकूट समेत उत्तर प्रदेश में लड़कियों में और महिलाओं में डर का माहौल पैदा कर देता है। और ऐसी वारदात को अंजाम देने के बाद उसको रेलवे ट्रैक पर ले जाकर छोड़ दिया जाता है और इस मंशा से छोड़ा जाता है कि उसकी मृत्यु हो जाएगी और वह कुछ बयान नहीं कर पाएगी। लेकिन ऊपर वाले के सामने किसी की नहीं चलती है। वह इन दरिंदों को सजा दिलाने के लिए उस बच्ची को जिंदा रखता है और वह बच्ची कुछ जब लोग उसको देखते हैं कि ऐसा उसके साथ घिनौना कार्य किया गया है तो उसको अस्पताल में भर्ती कराते हैं।
उसके एक पक्ष में जिस हॉस्पिटल में वह काम करती थी, जब वहाँ पर मीडिया रिपोर्ट्स ने बात की तो वहाँ पर अस्पताल वाले ऐसा बताते हैं, अस्पताल का नाम है राज हॉस्पिटल, और उस अस्पताल के जो लोग थे, कर्मचारी थे, उनसे बात करने पर यह पता चलता है कि वह जो बेटी थी, वह जो बच्ची थी, उसकी उम्र लगभग तेईस वर्ष की थी और वह किसी से दुर्व्यवहार नहीं करती थी। कोई उससे बात करता था, बहुत ही शालीनता से वह बात करती थी और कोई भी मरीज या कोई भी पेशेंट आता था तो उसको अच्छे से हैंडल करती थी, उसका डाटा एंट्री का काम भी वही करती थी और वह कभी नज़रों को फेस टू फेस बात नहीं करती थी, वह हमेशा नज़रों को झुका कर बात करती थी। इस बयान से आप समझ सकते हैं कि उस लड़की की शालीनता कितनी रही होगी, लेकिन फिर भी जब उसके साथ ऐसा काम होता है तो वह जाबाजी का परिचय देती है और वह सांसों को बचा कर रखती है और अस्पताल में आती है और अपना पूरा बयान दर्ज कराती है। जैसे वह बयान में कहती है कि रोज की तरह मैं फिर से अस्पताल को अपने रवाना हो रही थी, तभी पीछे से तीन से चार लोग आते हैं और वह मेरे साथ एक मेरे एक तमाचा मारते हैं। जैसे ही मैं गिर जाती हूँ ज़मीन पर तो वह मेरे पैरों को बांध देते हैं और मेरे साथ घिनौना कार्य करते हैं, आंखों में पट्टी भी काली बांध देते हैं, ऐसा वह बताती है। उसकी पहचान भी वह कर लेती है, आखिर वह कौन सा मुजरिम है। इस बयान के बाद मुजरिम के भी जहन में डर फैल गया होगा कि आखिर बच कैसे गई और इसने बयान कैसे दर्ज किया, अब मेरी पहचान भी हो जाएगी। यह मुजरिम जरूर सोचता होगा। क्यों? क्योंकि उसने पूरी पहचान मुजरिम की बता दी है। लड़की ने यह भी बताया है कि जो मुजरिम है वह बरगढ़ क्षेत्र का ही है और उसने कभी उसको देखा है बरगढ़ के आसपास, यानी कि वह बरगढ़ का ही है। वह ब्लैक पैंट पहनता है, रंग उसका काला है और उसके साथ तीन लोग और थे। उसने यह बात अस्पताल में बताई। बरगढ़ में जब युवती के साथ ऐसा घिनौना कार्य किया और पुलिस ने उस पर कठोर कार्रवाई करने के लिए उस समय लापरवाही बरतने वाले राकेश मौर्य को तुरंत प्रभाव से सस्पेंड कर दिया है। एसपी इसकी मॉनिटरिंग स्वयं कर रहे हैं और इस समय नए व्यक्ति को वहां पर कमान संभाली गई है।
इस समय बरगढ़ थाना क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले जो वहां पर थाना क्षेत्र है वहां पर सबसे पंकज तिवारी जी को यहां पर कमान दे दी गई है। अभी आज की ये प्रमुख खबर है। वर्तमान में इसकी अपडेट यही है कि अभी पंकज तिवारी जी को कमान दे दी गई है और एसपी साहब इसकी स्वयं मॉनिटरिंग कर रहे हैं। सर्विलांस टीम यहां पर एक्टिव है, जल्द से जल्द इस पर कठोर कार्रवाई की जाएगी। आपकी क्या राय है इस केस के माध्यम से? आप अपने विचार नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा और कोई सवाल हो तो नीचे भी उसको भी कमेंट बॉक्स में मेंशन करिएगा। और ऐसा घिनौना कृत्य करने वालों के खिलाफ कौन सी ऐसी सजा मिलनी चाहिए, कौन सी ऐसी कार्रवाई होनी चाहिए, ये आप कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा। और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को इसलिए शेयर करिएगा कि इस बच्ची को न्याय मिल सके और यह वीडियो सीएम योगी तक पहुंच सके। तो हमारा नाम है आलोक और आप देख रहे थे आलोक एक्सप्लोर मीडिया। इसी तरह खबरों को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।